Hey what's up guys, welcome to this video. और आज फिर से एक बार मैं आपके लिए लेके आया हूँ top five best laptop under thirty five thousand rupees की लिस्ट। इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको थर्टी थाउजेंड से थर्टी फाइव थाउजेंड के अंदर के जो सबसे best laptop है पांच, वो आपको मैं सजेस्ट करने वाला हूँ। अगर आपका बजट जो है थर्टी थाउजेंड से नीचे है या फिर थर्टी फाइव थाउजेंड से ज़्यादा है तो उसके लिए भी जो मैंने अलग से वीडियो बना के रखे हैं, तो वो जो आपको मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएगा या फिर उसकी लिंक जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। और इन सभी laptop की Lowest price buying link भी जो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। और आप चाहे तो ये लिस्ट जो है मेरी Website geekman dot in पे भी चेक कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पे ये लिस्ट जो मैं हर वीकली अपडेट करता हूँ। तो चलिए दोस्तों जल्दी से देख लेते हैं कि कौन कौन से best laptop है जो आप थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अंदर खरीद सकते हो, वो भी इस मंथ में।
इस लिस्ट में फिफ्थ नंबर पे है H P fifteen B S six one T U, जिसकी price rupees thirty one thousand से थर्टी टू थाउजेंड के बीच में रहती है। और फिलहाल ये जो है Flipkart पे Lowest price पे अवेलेबल है, जिसकी बाइंग लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी। डिजाइन की बात करें तो हमारा laptop जो है काफ़ी गुड लुकिंग है, बिल्ड क्वालिटी भी जिस laptop की काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे सी साइड में एक टेक्सचर फिनिशिंग दिया हुआ, तो उसको टच करने में जो है एक बहुत अच्छा प्रीमियम फील मिल जाता है। डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे हमें one zero eight zero P की फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि बहुत अच्छा व्यू प्रोवाइड कर देती है। इसके साथ हमें टू गीगाहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी वाला six generation Intel Core i three processor मिल जाता है और उसके सपोर्ट में जो है four G B D D R four RAM और one T B hard drive मिल जाता है। और आप चाहे तो रैम को जो है सिक्सटीन जी बी तक अपग्रेड भी कर सकते हो। बोनस पॉइंट ये है कि यहाँ पे हमें प्री इंस्टॉल विंडोज टेन इसके साथ मिल जाता है। और कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पे सारे जरूरी ऑप्शन हमें मिल जाते हैं, जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको स्क्रीन पे दिख रही है। और फाइनली बात करें बैटरी की, तो बैटरी बैकअप मुझे इस laptop का काफ़ी अच्छा लगा। अप्रोक्स फोर आवर्स तक का बैटरी बैकअप जो हमें इस laptop में देखने को मिल जाता है। और ये सिर्फ सिक्सटी मिनट के अंदर जो है आपका फुल चार्ज हो जाता है, क्योंकि ये एच पी की फास्ट चार्ज टेक्नोलॉजी सपोर्ट करता है। तो ओवरऑल आपको एक अच्छा laptop चाहिए डेली यूज़ के लिए या फिर ऑफिस यूज़ के लिए, तो ये laptop आपके लिए जो है एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। फोर्थ नंबर पे है Asus Vivobook A five four one U, जिसकी price rupees thirty four thousand से थर्टी फाइव थाउजेंड के बीच में रहती है। डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो ये दोनों इस laptop के जो है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसकी साउंड क्वालिटी भी जो है मुझे काफ़ी अच्छी लगी। मुझे इसकी डिस्प्ले क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी लगी, क्योंकि इसके साथ हमें जो है वन जीरो एट पी की फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाती है। और साथ में यहाँ पे हमें जो है seven generation Intel Core i three processor मिल जाता है, जिसकी बेस्ट क्लॉक स्पीड है टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ और उसके सपोर्ट में four G B D D R four RAM और वन टी बी जो है हार्ड ड्राइव मिल जाता है। और सबसे मेन कि यहाँ पे हमें two G B Nvidia GeForce nine thirty M X graphic card मिल जाता है, जो कि है तो ये एंट्री लेवल का ग्राफिक कार्ड, लेकिन फिर भी ये जो है आपके हाई ग्राफिक्स वर्क और गेम्स को जो है काफ़ी सपोर्ट कर देगा। तो ओवरऑल ये एक अच्छा laptop है अगर आपको डेली यूज़ के लिए laptop चाहिए और कभी कभी टाइम पास के लिए जो आपको हाई ग्राफिक गेम्स भी खेलनी है, तो ये laptop जो है आपके लिए आइडियल चॉइस हो सकता है।
H P fifteen B S one four five T U मेरे इस लिस्ट में तीसरे नंबर पे है। और ये laptop मैंने स्पेशली उन लोगों को ध्यान में रख के ऐड किया है जिनको एक laptop चाहिए डेली यूज़ के लिए, ऑफिस यूज़ के लिए या फिर बिजनेस रिलेटेड वर्क करने के लिए, लेकिन जिनको कोई ग्राफिक कार्ड की ज़रूरत नहीं है, लेकिन प्रोसेसर जो है पावरफुल चाहिए, प्लस जो है एक अच्छा बैटरी बैकअप चाहिए। क्योंकि यहाँ पे हमारा laptop जो है वो रन करता है इंटेल का latest eight generation core i five processor, जिसकी बेस क्लॉक स्पीड है वन पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़, लेकिन वो थ्री पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ तक जो है टर्बो बूस्ट भी हो सकता है। और उसके सपोर्ट में यहाँ पे दिया गया है eight G B D D R four RAM मिल जाती है और स्टोरेज के लिए जो है one T B hard drive, और रैम को जो आप सिक्सटीन जी बी तक अपग्रेड भी कर सकते हो। और यहाँ पे हमें कोई प्री इंस्टॉल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं मिलता, तो वो जो है आपको खुद ही इंस्टॉल करना पड़ेगा। लेकिन डिस्प्ले क्वालिटी जो इस laptop की मुझे बहुत अच्छी लगी, क्योंकि यहाँ पे भी हमें जो है one zero eight zero P की फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाती है, जिसकी कलर करेक्शन बहुत अच्छा है। और दूसरी बात की इसकी बैटरी बैकअप बहुत अच्छा है। इंटेल का लेटेस्ट एट जनरेशन प्रोसेसर होने की वजह से यहाँ पे approx five to six hours का बैटरी लाइफ हम इस laptop पे देखने को मिल जाता है। तो ओवरऑल जो है एक बहुत अच्छा और पावरफुल laptop है। आप डेली यूज, ऑफिस यूज या फिर बिजनेस रिलेटेड वर्क के लिए जो आपको कोई एक अच्छा सा laptop चाहिए तो ये आपके लिए जो है सही ऑप्शन हो सकता है। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पे है Asus VivoBook X five zero seven U B, जो कि हाल ही में इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ है एक अफोर्डेबल प्राइस टैग के साथ। इसकी प्राइस वैसे तो thirty five thousand nine hundred ninety rupees है, लेकिन फिलहाल जो है पेटीएम इस पे three thousand five hundred rupees का एक्स्ट्रा कैशबैक दे रहा है, तो आपको सिर्फ जो है thirty two thousand four hundred ninety rupees pay करना होगा, जो कि एक बहुत अच्छा वैल्यू फॉर मनी डील है। डिजाइन की बात करें तो जैसा कि आप देख सकते हो लुक वाइज हमारा laptop जो है काफ़ी स्टाइलिश दिखता है। और यहाँ पे हमें इसके साथ दो कलर वेरिएंट मिल जाते हैं, एक ग्रे कलर और दूसरा जो है गोल्ड कलर। दोनों ही कलर वेरिएंट जो है काफ़ी अट्रैक्टिव लगते हैं। दूसरी बात की हमारा laptop जो है काफ़ी स्लिम एंड लाइट वेट भी है, जो कि एक फ्रीक्वेंट ट्रैवल अगर कोई है तो उसके लिए भी जो एक अच्छा ऑप्शन बन सकता है। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे हमें six generation Intel core i three processor मिल जाता है, जिसकी बेस क्लॉक स्पीड है टू गीगाहर्ट्ज़। इसके अलावा यहाँ पे हमें four G B D D R four RAM मिल जाती है और वन टी बी का जो है हार्ड ड्राइव मिल जाता है। और रैम को जो आप एट जी बी तक अपग्रेड भी कर सकते हो, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे हमें सिर्फ एक ही स्लॉट मिलता है। लेकिन आप चाहे तो इसका एट जी बी वाला भी एक वेरिएंट अवेलेबल है मार्केट में, तो आप चाहे तो वो भी खरीद सकते हैं, जिसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। अब प्राइम पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे हमें इसके साथ two G B D D R five Nvidia GeForce M X one one zero graphic card मिल जाता है, तो ये आपके ग्राफिक रिलेटेड वर्क्स और गेमिंग में जो है काफ़ी हेल्प कर देगा। लेकिन आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ गेमिंग एक्सपेक्टेशन इससे नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे जो ग्राफिक कार्ड है वो एंट्री लेवल का है, प्लस यहाँ पे जो है प्रोसेसर वो भी I three processor है। और दूसरी खास बात की इस laptop की कि यहाँ पे हमें वन जीरो एट पी की फुल एच डी डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि मैट फिनिशिंग के साथ आता है, जो कि काफ़ी ब्राइट है। और इसके अलावा हमें यहाँ पे प्री इंस्टॉल्ड विंडोज टेन मिल जाता है और फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है। और बैटरी बैकअप भी जो इस laptop का बहुत अच्छा है, approx four to five hours तक का यूज टाइम हम इस laptop में देखने को मिल जाता है। और दूसरी खास बात कि ये सिक्सटी मिनट के अंदर जो आपका laptop फुल चार्ज हो जाता है। तो अगर आप एक स्टूडेंट हो या फिर ऑफिस यूज के लिए आपको एक laptop चाहिए एक अच्छी डिजाइन के साथ, एक अच्छी डिस्प्ले के साथ, तो आप जो है इस laptop को खरीद सकते हो।
इस लिस्ट में फर्स्ट नंबर पे है Lenovo IdeaPad three twenty E, जिसकी price rupees thirty four thousand से थर्टी एट थाउजेंड के बीच में रहती है। डिजाइन वाइज हमारा laptop जो है काफ़ी ब्यूटीफुल दिखता है, प्लस ये काफ़ी स्लिम एंड कॉम्पैक्ट भी है और इसका जो कीबोर्ड है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी कंफर्टेबल है वो और इसकी स्पेशली जो कीज़ है वो काफ़ी सॉफ्ट है। अब इसकी स्पेसिफिकेशन की बात करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये laptop की जो प्राइस है वो काफ़ी ऊपर नीचे होती रहती है। वैसे तो इसकी एम आर पी है थर्टी एट थाउजेंड, लेकिन Flipkart पे जो ये thirty four thousand nine hundred rupees की प्राइस में आप इसे खरीदने को मिल जाता है। अगर उस प्राइस के अंदर आपको मिलता है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अंदर, तो ये जो है एक बहुत अच्छी वैल्यू फॉर मनी डील होगी। तो सबसे खास बात इस laptop की ये है कि यहाँ पे हमें seven generation Intel Core i five processor मिल जाता है, जिसकी बेस क्लॉक स्पीड है टू पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़, लेकिन थ्री पॉइंट वन गीगाहर्ट्ज़ तक जो है वो टर्बो बूस्ट भी हो सकता है। तो डेफिनेटली जो है एक पावरफुल प्रोसेसर है। इसके अलावा यहाँ पे हमें four G B D D R four RAM मिल जाती है और स्टोरेज के लिए जो है one T B hard drive मिल जाता है और रैम को जो आप सिक्सटीन जी बी तक अपग्रेड भी कर सकते हो। और दूसरी बात कि यहाँ पे हमें pre install sixty four bit Windows ten मिल जाता है और two G B dedicated Nvidia GeForce nine twenty M X graphic card मिल जाता है, जो कि एक एंट्री लेवल का ग्राफिक कार्ड है, लेकिन फिर भी इस प्राइस रेंज में जो हम इससे ज़्यादा जो है कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। लेकिन बड़ी आराम से ये जो है आपकी मीडियम सेटिंग पे G T A five, PUBG, Far Cry जैसी गेम्स को जो आप इस पर खेल सकते हो। लेकिन इसके लिए जो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि रैम को जो आप एट जी बी तक अपग्रेड कर ले। और कनेक्टिविटी के तौर पे यहाँ पे हमें सारे जरूरी ऑप्शन मिल जाते हैं, including U S B type C और दो U S B three point zero port. Battery backup इस laptop का डिसेंट है, अप्रोक्स फोर आवर्स तक का यूज टाइम हम इस laptop में देखने को मिल जाता है, लेकिन एक्चुअल बैटरी बैकअप जो आपके यूज पे भी डिपेंड करता है। और इसमें और एक वेरिएंट अवेलेबल है जो कि I three processor के साथ आता है और उसकी प्राइस जो है कुछ थर्टी थाउजेंड के आसपास रहती है, तो उसकी भी लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो ओवरऑल जो है एक बहुत अच्छा laptop है। आप एक laptop खरीदना चाहते हैं और डेली यूज़ के लिए, Programming के लिए, ग्राफिक रिलेटेड वर्क या फिर गेमिंग के लिए, और आपका बजट जो है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के नीचे है, तो आप ये laptop जो है बिंदास खरीद सकते हो।
ये थे वो फाइव best laptop जो आप अभी थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के अंदर खरीद सकते हो। हालांकि इसमें दो तीन laptop और भी थे इस लिस्ट में, लेकिन यहाँ पे जो मैंने वो नहीं बताया। यहाँ पे जो सबसे बेस्ट फाइव laptop थे वही आपको बताया, क्योंकि अगर सारे laptop जो इस वीडियो में अगर मैं कवर करने चाहता हूँ तो ये वीडियो जो है बहुत लंबा हो जाता। तो अगर आपको चेक करना है तो उसकी भी इन्फॉर्मेशन जो आपको मेरी वेबसाइट पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा। तो अगर आपको फिर भी कोई कन्फ्यूजन है इस लैपटॉप्स को लेकर तो जो आप मुझे नीचे कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं, मैं जितनी जल्दी हो सके जो आपको रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना ना भूले और हो सके तो शेयर भी कर दीजिए। और ऐसे टेक्नोलॉजी की दुनिया से अगर जुड़े रहना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए।